जी जागरन के सम्वी दर्शकों को हमारा नमस्कार हमारे विशेश लाइव कारिक्रम भ्रिगुनारी जोतिश में आप सभी का हर्दिक स्वागत है मैं हूँ कुश्पेंद्र हार्य और मेरे साथ है जोतिश विज्ञान के विद्वान डॉक्टर शंकर डावल मित्रों आप जानते ही हैं कि प्रतियक रविवार हम प्राता साड़े नो बजे से लेकर साड़े दस बजे तक आपकी जिग्यासाओं का समाधान करते हैं आपके जोतिश संबंदी प्रशनों का समाधान करते हैं आप यदि आपके पास है कोई सवाल या आप सोचते हैं कि आपकी जिंदगी में आने वाले उतार चड़ाओ के बारे में जोतिश विज्ञान का क्या महत्व है, जोतिश विज्ञान की क्या भूमी का है, तो आपके सभी प्रशनों का हार्दिक स्वागत है, आप इस मंच में शरीक हो सकते हैं, हमारे टेलिफॉन नंबर से नॉट कीजिए, देश में हमें कहीं से भी फॉन करना चाहें, तो मिलाइए 01204698029, हमारा दूसरा नंबर है 01204698030, आप SMS के माध्यम से भी इस से कारिकरम में शरीक हो सकते हैं, अपने मोबाइल में टाइप कीजिए, नाडी य 7575 पर, आप जो विवरन हमें देते हैं उसके आधार पर, डॉक्टर शंकर डावल जी बनाते हैं आपकी खास जन्पत्री का, उसके बाद करते हैं आपके ग्रहों का विशलेशन और आपको बताते हैं आपके भूत, भविश्य और वर्तमान के बारे में, आज का हमारा विश डॉक्टर साब बहुत स्वागत आपका, कैसे हैं, बस ठीक है, आप कैसे हैं, बहुत बढ़ी है, जी हमारे पास SMS आने शुरू हुए है, और printout मेरे पास आने लगा है, इसको भी शामिल करेंगे, लेकिन पहले हम जानना चाहते हैं, जैसे राहू केतू की बड़ी चर्चा रहती है, राहू पे हम पूर में चर्चा कर चुके है, अपने पराने एपिसोड में, आज हम जानना चाहते है कि केतू क्या ग्रह है और इसका क्या प्रभाव जातकों पर पड़ता है, जैसे चायागर है, और इनका जो महत्व है, वहां तक कहें कि चंदर्मा और सूरु के तो दे बिसिकली पॉइंट्स, नोडल पॉइंट्स, जिन घर में बैटे हैं, और जिस प्लानेट को यह रेप्रेजेंट कर रहे हैं, उनका असर देते हैं, और रहू केतू का अपना भी एक नए सरगिक एक रोल होता है, जिसको प्ले करते हैं, केतू मोटा मोटा एक स्प्र पिशुल जीवन में आगे बढ़ना है, तो मेंना केतू के नहीं बढ़ सकते हैं, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे आगे, जी, जी, केतू का प्रभाव यदी हमारी जिंदगी में है, तो हम आध्यात्मिक पत पर आगे बढ़ सकते हैं, ऐसा कहते है शंकर डावल ज हम केतु ग्रहे के प्रभाव और केतु का हमारे जीवन में आने वाले जोस के इफेक्ट है उन पचर्चा बनाए रखेंगे हमारे साथ एक दर्शक जुड़े हैं दीपू उनिसा से वो अपने भाई के बारे में कोई सवाल हमसे पूछना चाहते हैं हलो हलो दीपू जी स्वागत है आपका हमारे कारक्रम में जी नमस्ते नमस्ते कितनी उम्र है आपकी हलो आपके उमर कितनी है दीपू मेरा बीस हलो बीस साल हाँ अपने भाई के बारे में आप जानना चाहते है अब उनकी डेट अफ बार्थ, टाइम आफ बार्थ, प्लेस ओ बर्थ बताईए हाँ बीस जून, नाइटीन एटीफाइव टॉन्टिफ आफ जून, नाइटीन एटीफाइव हाँ समय बताईए, टाइम आफ बार्थ एक मिलिस बारा मिलिस पीम टॉन्टिफ आफ जून, नाइटीन, एटीफाइव वन टॉन्टिफ पीम प्लेस बताईए, कहाँ पे जन्म हुआ था? गाउगा नाब नियोगिरे डिस्टिक? नियोगिरे, बाला सर, बाला सर बाला सर, क्या पूछना चाहते हैं दीपू बाला सर में जन्म हुआ है, अपने भाई के बारे में जन्ना चाहते हैं 20 जून, 1985, एक बज़कर 12 मिनट दोपार, क्या सवाल है आपका? वो दो साल से बिमार है वो चन्ले बार है दो साल से बिमार है दो साल दो साल से बिमार है और गुरू पांचवें घर में तो इनकी दिमार्गी स्थिति अपने आप में सारे चीजों में नियंतरण में प्रॉब्लम होगा अपने आपको यह समाल नहीं पाते होंगे और नर्वेस अपने आपको नियंतरण करन में पूरे इसको काफी परिशानी है इस करेलस साल से वो बहुत बिपार है बहुत बिपार नहीं मतलब ऐसी बिमारी है जिसे ये मतलब अपना जैसे सूजबूज आगे बढ़ना चलना कोडिनेशन अदिनावल सिस्टम में इनका प्रॉब्रम रहेगा और अभी जो समय है वो नवंबर तक तो खराब है और नवंबर के बाद 2010 जून के बाद इनकी स्थिती सुधरेगी परंतो इनकी आई यू जह है वो लंबी है दिपुजी एक शुब सूचना आपके लिए कि नवंबर 2010 के बाद इनके स्वास्थ में निश्चित रूप से सुधार आ जाएगा और उम्र भी लंबिया आप ज़्यादे चिंदा ना करें किसी तरे कोई उपाई इनको बताना चाहेंगे कोई स्टौन या कोई पूजा पा करते रहें। नो किलो शार ना ृट अब 11 शनीवार तक तो ये एक ऐसी चीज е जिससे इनको फाइदा हो विए श्रणी के साथ कईत्हु हैं तो इसमें मैंने देखा में इससे फायदा होता है। और इस इस देश Kung प्रें हम उम करें और हम आँगे ह यह पानी है जो कि शिव जी की जटाओं से हर तरह निकलती है असलित वहीं से निकलती हर तरह का पानी तो उनको अर्पीत करते हुए डालते हैं इससे फायदा होगा अगर कर सकते हैं तो इस जल में प्रभा करना है नदी में डालना है 9 किलो नारियल 41 शनीवार तक लगातार आ यदि अपने भाई का हाथ लगवाकर आप जल में प्रवाइत और नदी में प्रवाइत करें गंगा में प्रवाइत करें तो आपको निष्चित रूप से निके सित्य हे है जि हमारी बहुत बहुंड वर स्रुप काम नहीं आपके भाई ठीक हो जाए जल्दी ही मित्रों है कि आप SMS के माध्यम से इस कारेकर में शरीक हो सकते हैं आप अपने मोबाइल में टाइप कीजिए नाड़ी N-A-D-I-D-J-Space जन्म किती थी जन्म का समय जन्म का इस्थान लिखिए अपना नाम अपना प्रशन लिखिए हमें अभी भेजिए 57575 पर एक SMS हमें मिला है रोक्सर इनका नाम यह भेजा है इनोंने हमें चमबा हिमाचल प्रदेश से नाम इनों नहीं लिखा है जन्म ती थी है 24th of September 1983 24 सितंबर 1983 मॉबाइल के लाइट डिजित है 3078 हम अपने दर्शकों से एक निवेदन करना चाहते हैं कि आप अपने सवालों के साथ यदि अपने नाम भी भेजे तो बहुत अच्छा रहता है इनका जन्म ती थी है 24 सितंबर 1983 समय है 3 बज कर 18 मिनट मध्यरात्री 0318 एम चमब में जन्म हुआ है हिमाचल प्रदेश यह जानना चाहते हैं कि इनका इनके शादी कब होगी जॉब कैसा रहेगा और शिक्षा और भविष्टे के बारे में आपसे मार दर्शन चाहते हैं चमबा से हमें SMS भेजा है HP से यह शादी में डिले हैं का मंगल नीच का है और लॉड करें अगला साल का समय अगला साल निकल गया तो पांच साल बात होगी निश्चे रूप से विवहा में थोड़ा विलंब है जॉब और करियर के बारे में जानना चाहते हैं फ्यूचर कैसा रहेगा जॉब यह चोटी जॉब से शुरू करेंगे और धीरे धीरे बढ़ेंगे 32-35 साल तक अच्छा है उसमें पहुचे हैं इनका मंगल नीच का तो ऐसे लोग तरकी धीरे-धीरे करते हैं और जहां तक इनका जॉब का सवाल है इनको अगला साल थोड़ा तनापूर्ण है मगर 2010 में इनको एक अच्छी नई नौकरी मिलेगी जिससे इनको बहुती सुख और अपने आप में अच्छा लगेगा जी 2010 में एक नई नौकरी मिलेगी और लगभग पांच वर्ष बाद विभा का योग बन रहा है अगले साल भी संकेत है विभा होने के हमारी बहुत बहुत शुख कामना है आपके लिए को दर्शक हमरे साथ जुड़े हैं सूरत से नि के बारे में थुड़ी जानकाई तहीं हाँ बताये मेरा डेट अफ बड़ है 16 सप्टेंबर 1979 सोलह सितंबर 1969 79 सेवन्टेनाइन हादी 16th of September 1979 टाइम आफ बड़ बताये हाँ चार बजे दिन में और 4 पीम 4 पीम 4 पीम विलेज है अपना डिस्टिक बताये जिला क्या पढ़ता ह है आपका महाराच महाराच आंगली जिला क्या है मिरज मिरज जी मिरज चार बज़े इतना चार बज़े जन्म हुआ है 16 सितंबर 1979 फॉर पीम और मिरज में जन्म हुआ है महराश्ट्रा में क्या सवाल है नितेश्डी आपका